अगर आप ये पूरी वीडियो देखते हो लास्ट तक, मैं इस चीज़ की श्योरिटी ले सकता हूँ 60 से 70 परसेंट चीज़ें क्लियर आपकी ज़िंदगी में हो जाएंगी। अगर 10 मिनट वीडियो देखने से इतना हो रहा है तो मैं तो देखता पर्सनल। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पांच ऐसे साइन हैं सच्ची दोस्ती के। अगर ये पांच साइन आपके सामने वाले दोस्त के अंदर हैं तो 100% वो आपका दोस्त बनने लायक है। और पांच साइन में से कुछ साइन डगमगा रहे हैं तो आप सोचिए कि आपकी दोस्ती में कहीं ना कहीं गड़बड़ है। वो आपकी इज्जत करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, वो ये नहीं चाहते कोई और आपकी बेइज्जती करे, क्योंकि आपकी बेइज्जती होना इसका मतलब उनकी बेइज्जती होना है। आप नीचा देख रहे हो इसका मतलब वो नीचा देख रहे हैं। अगर कोई ऐसा इंसान आपकी ज़िंदगी में है तो मैं तो यही कहूँगा कि वो इंसान को बिल्कुल भी जाने मत देना, जब भी पाओ रोक लो उसे, क्योंकि ऐसे इंसान बहुत मुश्किल से मिलते हैं ज़िंदगी में। वो आप पे हक जताते हैं। बताऊँ कैसे? अगर आप किसी चीज़ में बुरे हो ना तो आपको खुल के कहेंगे कि भाई तू बुरा है, चापलूसी नहीं करेंगे आपकी। तुम गलत हो ना तो सीधा कहेगा तू गलत है भाई इस चीज़ में, आगे इस चीज़ को रिपीट मत करिए। क्यों? हमारे माँ बाप हमें उल्टा सीधा क्यों बोलते हैं, सोचा है कभी? क्योंकि हमें भला चाहते हैं वो, इस वजह से कभी कभी हमें उनकी बातें बुरी लगती है, आखिरी में जाके उनकी बातें सही होती हैं। और कोई ऐसे दोस्त आपको इसी एंगल से समझा रहा है तो उस दोस्त को पकड़ लेना, जाने मत देना। आप उनसे कुछ भी बोलोगे हमेशा आपके साथ खड़े रहेंगे वो, कोई भी क्वेश्चन, कोई भी आंसर, कोई भी सवाल जवाब नहीं करेंगे वो। आप रात के तीन बजे भी कॉल करोगे तो वो तीन क्या दो बजे भी खड़ा हो जाएगा आगे। मतलब एक सच्चे दोस्त की पहचान होती है, बिल्कुल पीठ नहीं दिखाएगा वो, हर जगह आपके साथ रहेगा। आप उनके साथ रह के हंड्रेड परसेंट फील करते हो, आपको नाटक दिखावा करने का मन नहीं करता। वो आपकी ज़िंदगी में अशांति नहीं लाते, शांति लाते हैं। जब आप उनके साथ होते हो आपको पीस फील होता है, शांति फील होती है कि यार क्या दोस्त है मेरा, क्या मेरा भाई है, कितना मतलब अच्छा अच्छा खुशी खुशी फील होती है। ऐसा लगता है कि मेरी ही परछाई है। वो पैसे की वजह से आपके साथ नहीं है, वो ये नहीं सोचते कि आज मैं इसे दस का खिलाऊंगा तो कल मैं इसका बीस का खाऊंगा, आज मैंने इससे पेप्सी पिलाई एक तो कल मैं इससे महंगी वाली कॉफ़ी पीऊंगा ना, वो ऐसा नहीं सोचते। और वो जलते नहीं आपकी तरक्की से। आप पे महंगी गाड़ी आ रही है ना तो अंदर ही अंदर फूकते नहीं है, वो सोचते हैं कि चल यार हमारे दोस्त पे गाड़ी है, इसी बहाने हम भी घूम लेंगे, तो जलन नहीं होती। मुझे पता है कि इस उम्र में बहुत ज़्यादा दोस्त मिलते हैं, आते हैं, जाते हैं, तो ये कुछ ऐसे साइन मैंने आपको बताया, ये याद रखना। तो ये बहुत एक बहुत ही बड़ी निशानी हो सकती है एक अच्छे इंसान को पहचानने की। दोस्त के अलावा भी रिलेशन में भी जा रहे हो तो ये बात है, क्योंकि हर रिलेशन में एक दोस्ती ज़रूरी है। एक भाई बहन का रिलेशन जो होता है उसमें भी दोस्ती चाहिए, माँ बाप के रिलेशन में भी दोस्ती चाहिए, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के में चाहिए, जो एक रिश्ता होता है उसमें दोस्ती ज़रूरी होती है। तो ये जो अगर पॉइंट्स हैं उनके अंदर तो समझ लीजिए अच्छे इंसान है वो। अब मैं बताता हूँ Bhagwat geeta के अकॉर्डिंग जिन इंसानों का वीक माइंडसेट होता है, जिनकी दिमागी शक्ति कमज़ोर होती है, उनके अंदर ये पांच साइन देखे जाते हैं। अगर आपके अंदर हैं तो उन्हें सुधारिए, अगर किसी और के अंदर हैं तो उन्हें ये वीडियो दिखाइए। बहुत जल्दी गिव अप कर देते हैं वो, हार मान जाते हैं, लड़ते नहीं है खुद के लिए, खुद के सपनों के लिए। जैसा बाहर वाली दुनिया ने बोला उसे आंख बंद करी और चुपचाप मान लिया। ऐसे लोग ज़िंदगी में बहुत कम आगे बढ़ पाते हैं, दूसरे लोगों की कठपुतली बन के रह जाते हैं।
आपका हाथ का रिमोट उनके पास है, वो खुश करेंगे तो आप खुश होंगे, वो दुखी करेंगे तो दुखी, वो नहीं चाहेंगे आप आगे नहीं बढ़ो तो आपने आगे नहीं बढ़ोगे, मतलब उनके अकॉर्डिंग चलोगे आप। हमेशा दूसरों को ब्लेम करते हैं, वो तेरी वजह से ही हुआ है, तूने ये करा है, उल्टा सीधा बोल के दूसरे इंसान को आगे निकल जाते हैं। उल्टा सीधा बोला और आगे निकल गया और बोला भाई तेरी गलती थी मेरी थोड़ी थी, और निकल गया। और अब अपनी जो गलती है ना वो सुधार नहीं करना इन इंसानों को, पर दूसरों की गलती बता के अपना चुपचाप पतली गली से निकल गए। फेलियर से डरते हैं हमेशा कि मैं हार ना जाऊं ये चीज़ करने में, वो वो ना करने में हार जाऊं। डरते हैं किसी काम को करने से, रिस्क लेने में डरते हैं। फेलियर से डरोगे तो भाई कैसे चलेगा? बिना फेलियर का सामना करे आप ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ सकते। जब हम हारते हैं ना, वही चीज़ हमें सिखाती है कि हमें आगे कैसे जीतना है। इन्होंने ना अपने एक दिमाग बना लिया है, माइंडसेट बना लिया कि माई लाइफ माई रूल्स, जैसा मैं चाहूँगा वैसा ही होगा, मैं जैसे सोचता हूँ वो सबसे बढ़िया है, जैसा मेरा दिमाग है वैसा ही है। और जो मुझे कोई समझाने आ रहा है ना, ये तो बकवास है, बेकार लोग हैं। क्यों भाई, आप हमेशा सही नहीं हो सकते, मैं भी हमेशा सही नहीं हो सकता, पूरी दुनिया का कोई भी अमीर आदमी सही नहीं हो सकता, पीएम भी सही नहीं हो सकते, कुछ सब में, हर इंसान में कुछ ना कुछ खामियां, कुछ ना कुछ दिक्कतें होती हैं। तो दूसरे लोग आपको समझाने आ रहे हो ना, टीचर की तरह समझो ना, उल्टा सीधा क्यों बिहेव कर रहे हो या सोच रहे हो। खुद से ही नेगेटिव बातें करते हैं, खुद पे ही डाउट करते हैं, मैं तो बेकार हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता ज़िंदगी में। क्यों भाई यार, क्यों सोच रहे हो ऐसा? ऐसा माइंडसेट तो आपको आगे नहीं जाने देगा। अगर मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बहनों, अगर आप ऐसा सोचते हो तो ये माइंडसेट आपको सच में ही आगे नहीं जाने देगा, अटके रह जाओगे बीच में इस दुनिया की भीड़ में। ये सोचते हो तो चेंज करो इन चीज़ों को। दोस्तों एक बात याद रखना, जब एक चिड़िया जिंदा होती है तो वो चींटियों को खाती है, और जब वो चिड़िया मर जाती है, मर जाती है तो चींटियाँ उसे खाती है। ये जो टाइम है ना, ये कभी भी बदल सकता है, हमेशा एक जैसा नहीं रहता। किसी को नीचा मत दिखाना, ये मत सोचना मैं ऊपर हूँ, ये मेरे से नीचे है। आज तुम उसे कुछ बोल दोगे, बोल के चुपचाप निकल जाओगे। जो कर्मा होता है ना, वो वापस ज़रूर आता है लौट के। दूसरों को हर्ट मत करना, अपने आप को हमेशा पावरफुल मत समझना। हो सकता है कि अभी ताकतवर हो आप, आप पे बहुत ज़्यादा पैसा हो, तरक्की हो, पर आपसे ज़्यादा पावरफुल टाइम है। आपको एक बात बताऊँ, एक पेड़ से ना, पेड़ होता है जो ट्री होता है, उससे कई लाख माचिस की तिल्ली बन सकती है, पर सिर्फ एक माचिस की तिल्ली ही काफ़ी है पूरे के पूरे पेड़ को जलाने के लिए। दोस्तों ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा। आप लोगों का प्यार मोहब्बत देख के मुझे मन करता है कि मैं सारी चीज़ छोड़ के आपके लिए अच्छा कंटेंट ढूंढूं, अच्छी वीडियोस बनाऊं, कुछ आपकी ज़िंदगी में बदलाव आए। और आपके साथ बातें करते करते मेरी ज़िंदगी में बदलाव आता है, मैं भी अच्छी अच्छी चीज़ें सीखता हूँ। मैं माँ के पेट से बिल्कुल ऐसे शक्तिमान या बिल्कुल अच्छा बहुत ही समझदार इंसान कोई भी नहीं आता, वो हम हमारे हाथ में होता है, हम कैसे लोगों से मिलते हैं, कैसे इससे जान पहचान बनाते हैं, दोस्ती कैसे लोगों से करते हैं, उस वजह से हम चेंज होते हैं धीरे धीरे। अब एक ऊपर आसमान से बूंद गिर, बूंद गिरती है जब बारिश की, वो सांप के मुंह में जाए तो जहर बन जाती है, वो पेड़ पे पत्ती पे गिरे तो एक मोती की तरह दिखती है। तो हाँ, जैसी हमारी सराउंडिंग होती है, एटमॉस्फेयर होता है, आसपास के लोग होते हैं, उस अकॉर्डिंग हम चेंज होते हैं, उस अकॉर्डिंग हमारे अंदर चीज़ें आती हैं अच्छी अच्छी। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मैं बस चाहता हूँ आप सब लोग खुश रहें और ऐसी ही मेरी वीडियो देखते रहें और बने रहें। और हाँ, जाते जाते एक बात और बोलना चाहता हूँ, मैंने शॉर्ट वीडियोस बना के बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स गेन करे, तरक्की करी, पैसे भी कमाए। ये इस वजह से नहीं कह रहा कि मैं कि मैं कि मैंने ऐसा करा वैसा करा, मैं इस वजह से बता रहा हूँ कि अगर मैं कर सकता हूँ तो आप लोग भी कर सकते हो। आप लोगों की ज़िंदगी में बदलाव आ सकता है। एक जगह से अगर पैसे आ रहे हैं तो दूसरी जगह से आ जाए तो क्या दिक्कत है। जब यूट्यूब है, Instagram है, पैसे आते हैं तो लेने में क्या दिक्कत है, यहाँ से पैसे, तरक्की करने में क्या दिक्कत है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप सब लोगों के लिए एक प्रोग्राम जनरेट किया है, वहाँ पे जाएँ, अप्लाई करें और वीडियोस बनाइए। नो वीडियोस आप लोगों के लिए, लाइव सेशन भी होगा, देखिए मज़ा आएगा। शुक्रिया।